दैनिक यति राशिफल में आपका हार्दिक स्वागत है।
मैं यतिवर्य कुमार विजय। <clears throat> आज आपको इस वीडियो में आज के दिन का पंचांग और बारह राशि का राशिफल बताऊंगा। सबसे पहले पंचांग बताऊंगा, उसके बाद में राशिफल बताऊंगा और राशिफल के बीच में मैं आज आपको कुछ खास उपाय बताना चाहता हूं जो कि अमावस्या के दिन ही किए जा सकते हैं। तो कल अमावस्या है, मैं आपको आज पहले एक दिन पहले यह उपाय बता रहा हूँ। अगर आपको आवश्यकता हो और आपको अच्छा लगे तो यह उपाय अपनी ज़रूरत के हिसाब से ज़रूर करके देखें आप, शायद इससे आपका लाभ हो जाएगा। और मेरे को पूरा भरोसा है कि अगर आपने सच्ची श्रद्धा के साथ यह उपाय किया तो इसका परिणाम भी आपके लिए सुखद रहेगा। आज जो मैं उपाय बताने वाला हूँ वह उपाय बहुत सरल है और प्रयोग में किए हुए उपाय जिनसे कई लोगों को लाभ मिल चुका है। यह उपाय मैंने पहले भी पिछले सालों में कई वर्षों से मैं बताता आ रहा हूँ कई लोगों को। अब YouTube के माध्यम से मैं आपको भी बता रहा हूँ। आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें, ताकि अमावस्या के दिन अगर किसी को मेरे इस <clears throat> video से लाभ मिलता हो तो वह ज़रूर उठा सके। आज सबसे पहले मैं आपको आज के दिन का पंचांग बता देता हूँ। आज दिनांक <clears throat> 5 मार्च 2019 मंगलवार का दिन, फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि शाम सात बजकर सात मिनट तक रहेगी, फिर अमावस्या तिथि शुरू हो जाएगी। धनिष्ठा नक्षत्र दोपहर को तीन बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगा, उसके बाद में शतभिषा नक्षत्र शुरू होगा। चंद्रमा दिन रात कुंभ राशि में ही गोचर करता रहेगा और पंचक भी आज दिन रात चलते रहेंगे। आज का राहुकाल दोपहर को तीन बजकर चवालीस मिनट से पाँच बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर को बारह बजकर सत्ताईस मिनट से एक बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। आज कोई और अन्य शुभ योग नहीं है। जोधपुर के समय के अनुसार सूर्योदय आज सुबह सात बजकर दो मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम को छः बजकर सैंतीस मिनट पर होगा। चंद्रोदय कल सुबह छः बजकर पैंतीस मिनट पर होगा और चंद्रास्त शाम को पाँच बजकर उनतालीस मिनट पर होगा। आज मंगलवार को उत्तर दिशा में दिशाशूल रहता है। अगर ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो उत्तर दिशा की यात्रा को टालना ठीक रहेगा।
यह था आज के दिन का पंचांग और अब मैं आपको बारह राशि का राशिफल बताता हूँ कि आज बारह राशि वालों का दिन कैसा बीतेगा। और मैं आपको पुनः याद दिला देता हूँ कि आज राशिफल के बीच में यतिवाणी में मैं आपको कुछ विशेष प्रकार के उपाय बता रहा हूँ जो आपके लिए मैं समझता हूँ कि उपयोगी सिद्ध हो सकता है। अगर आपको इस प्रकार की समस्या है और आपको आवश्यकता है तो शायद मेरा यह वीडियो बनाना सफल हो जाएगा, अगर आपको काम आए तो। अब देखते हैं आज के दिन का बारह राशि का राशिफल और सबसे पहले देखते हैं मेष राशि। मेष राशि के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, लाभदायक दिन है। अगर देखें तो पाएंगे कि आज का गोचर आपके लिए पूर्ण पक्ष का बना है और ऐसे में आप जिस काम में भी हाथ डालेंगे या कोई काम करने की ज़िम्मेदारी उठाएंगे वह पूरा कर लेंगे। व्यापार और व्यवसाय में आज आपको लाभ मिलेगा। पारिवारिक रूप से आज आप संगठित होकर खुशी मनाने का मौका भी मिल जाएगा और साथ में ही आज आप किसी सामूहिक समारोह आदि में या किसी शुभ मांगलिक काम में भी शामिल हो सकते हैं। अब देखते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि के लिए आज का दिन विशेष लाभ का बन गया है। बस आज के दिन आप आलस त्यागें और अपने काम में लग जाएं तो शाम होते होते आपके सभी ज़रूरी काम और महत्वपूर्ण काम बन जाएंगे। आपसी रिश्ते सुधारने का वक्त है और समय निकालकर आज अपने अधीनस्थ यानी आपके हाथ के नीचे जो लोग काम करते हैं और करते हैं उनके हालचाल पूछें, उनसे बात करें, यह आपके लिए अच्छा होगा। अब देखते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि के लिए आज का दिन थोड़ा बहुत सुधार तो हुआ है, मगर अभी ज़्यादा कोई हालत में सुधार नहीं हुआ है, इसलिए जो चल रहा है उस पर ही आप ध्यान दो। बस एक दो दिन और थोड़ा मुश्किल का सामना करना पड़ेगा, फिर आपके पक्ष में गोचर बन जाएगा तो आपके सभी काम आसानी से बनने लगेंगे और लाभ भी मिलता चला जाएगा। अब जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मैं राशिफल के बीच में यतिवाणी में कुछ उपाय बताऊंगा, तो अब मैं आपको यह उपाय बता देता हूं और आप मेरे इस उपाय को बहुत ध्यान से देखें, सुनें, समझें और अगर आपको आवश्यकता हो इस बारे में और ज़्यादा जानकारी लेने की, जो मैं आज बता रहा हूँ इसी विषय पर, तो आप मेरे को मेरे फेसबुक के मैसेंजर में सवाल जवाब पूछ सकते हैं। वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में मैं ज़्यादा वापस देखता नहीं हूँ, गौर नहीं करता हूँ किसने क्या लिखा, किसने क्या किया, इसलिए आप यहाँ पर कोई सवाल ना पूछे। सवाल जवाब करने के लिए मेरे फेसबुक का अकाउंट और उसका मैसेंजर आपके लिए उपलब्ध रहेगा, आप उसमें मेरे से ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं।
मैं जो उपाय बताने वाला हूँ वो बहुत छोटे छोटे उपाय है जो आपके जीवन में आने वाली समस्याओं से आपको मुक्ति दिलाने में वह बहुत उपयोगी साबित हो सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है और मेरा अनुभव भी है। अगर आपके पास में धन की कमी हमेशा बनी रहती है तो मैं आपको एक छोटा सा बिल्कुल साधारण उपाय जो आपने अभी तक कई बार किया भी होगा किसी के कहने से या कहीं पढ़कर देखकर, लेकिन मैं जो बता रहा हूँ वापस आप करें, यह अमावस के दिन ही करें, कल अमावस है, आप करें। तो मैं यह उपाय जो बता रहा हूँ वह ध्यान से सुने। आप बढ़िया क्वालिटी का लाल सुर्ख रंग का कुमकुम ले लेवें, कम से कम पाव किलो तो ले ही लेवें, या एक ऐसी डब्बी लेवें जिसमें पाव किलो 250 ग्राम के करीब का कुमकुम आ जाए। ऐसे तो डब्बियाँ बड़ी बड़ी मिलती है मार्केट में रेडीमेड, आप वह डब्बी भी ले सकते हैं। ऐसी कुमकुम की डब्बी लेवें और कुमकुम को एक चांदी की डब्बी में, अगर आपके पास चांदी की डब्बी उपलब्ध न हो तो कोई बात नहीं है, जिस प्लास्टिक की डब्बी के अंदर कुमकुम आया है आप उसी डब्बी का भी उपयोग कर सकते हैं। उस कुमकुम वाली डब्बी में एक चांदी का डेढ़ इंच का चौड़ाई और लंबाई वाला पतरा लेवे, थोड़ा मजबूत लेवे, वो हिले हिलने वाला ऐसा नहीं हो, फ्लेक्सिबल आदि नहीं हो, वह थोड़ा कड़क हो। और उस चांदी के चौकोर टुकड़े के ऊपर आप कुमकुम से ही ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी नमः कुमकुम से उस चांदी के टुकड़े पर लिख लें और उस चांदी के टुकड़े को आप कुमकुम की डिब्बी में, जैसे आधा कुमकुम निकाल लिया, आधा कुमकुम उसमें बचा, उस आधे कुमकुम के ऊपर वह चांदी का ये मंत्र लिखा हुआ टुकड़ा रख दें और बाकी का जो बाहर कुमकुम निकाला था वह वापस उस डिब्बी के अंदर भर दे। इससे यह होगा कि जो आपने चांदी का यंत्र बनाया था या मैं चांदी के चौकोर टुकड़े के ऊपर आपने मंत्र लिखा था, वह कुमकुम के बीच में ऊपर नीचे कुमकुम आने से वह दब गया है। तो इस प्रकार से आप वह डिब्बी में भरकर अपने पैसा रखने वाले, गहने रखने वाले या कोई महत्वपूर्ण कागज़ रखने वाले स्थान पर रख देवें वह डब्बी। और नियमित जब घर में दियाबत्ती अगरबत्ती करते हो तो थोड़ा अगरबत्ती वहाँ भी आप कर दिया करें, दीपक हो करो तो दीपक भी घुमा देवें।
ऐसा करने से <clears throat> Lakshmi का वास धीरे धीरे आपके घर में होना शुरू हो जाएगा, घर की तिजोरी खाली नहीं रहेगी। इसके अलावा मैं आपको एक और बात बता देता हूँ, एक मतलब एक और उपाय बता देता हूँ। अगर आपके घर में चांदी की लक्ष्मी जी की छोटी सी मूर्ति हो तो आप इस चांदी के चौकोर टुकड़े की जगह पर वह लक्ष्मी जी की मूर्ति भी कुमकुम के अंदर दबाकर अपने तिजोरी में रख सकते हैं। अगर आप लक्ष्मी जी की मूर्ति लेते हैं तो फिर आपको वह ये मंत्र लिखने की कोई ज़रूरत नहीं रहेगी। अब इसके बाद में एक और मैं यही इसी विषय में उपयोग और बता देता हूँ। लक्ष्मी जी घर में तिजोरी भरी रहे, आपके पास पैसों की कमी ना रहे, इस हिसाब से आप कुमकुम की चांदी कुमकुम को पानी में मिलाकर चने के आकार की 108 छोटी छोटी गोलियाँ बना लेवें। अगर कुमकुम की गोली नहीं बनती है तो उसके अंदर थोड़ा चंदन पाउडर मिला लेवे, फिर वो आसानी से गोली बन जाती है। चंदन केसर पाउडर मार्केट में भी मिलता है। तो कुमकुम, चंदन केसर पाउडर सब मिलाकर आप इतनी चने जितनी गोलियाँ बना लेवें 108 और उसको एक जगह पर डब्बी में भरकर या किसी बर्तन में भरकर रख लेवें। रोज़ाना एक गोली अपने हाथ में लेवें, एक हाथ में और एक हाथ में माला लें। और जो मैंने ऊपर मंत्र आपको बताया था, ओम ह्रीम श्रीम क्लीम महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र की एक माला नियमित करें और माला समाप्त होने पर वह जो दूसरे हाथ में आपने गोली ले रखी थी उस गोली पर फूंक मारें और वह गोली घर के अंदर तिजोरी हो वहाँ पर चांदी की डिब्बी के अंदर अगर आप रख सकते हो तो सबसे बढ़िया रहेगा, वरना किसी भी और कांच के बर्तन के, कांच के छोटे भांड में भी आप रख सकते हैं। आप नियमित ऐसा करें, एक गोली लेवें, उस पर एक माला करें, उसके ऊपर फूंक मारे और वह तिजोरी के अंदर रख दें। इस प्रकार से 108 दिन में आपकी 108 माला महालक्ष्मी जी के मंत्रों की हो जाएगी। जब पूरी वह एक माला मतलब 108 गोलियाँ पूरी हो जावे और वह सारी की सारी आपकी तिजोरी में जमा हो जावे तो आप उसी दिन या कोई अच्छा, जैसे मान लो कि आपका किसी दिन ऐसा हुआ जो उस दिन भद्रा चल रही है, आप पूजन नहीं कर सकते हो फिर लक्ष्मी जी का, तो कोई अच्छा शुभ मुहूर्त देख कर उसके आगे दो चार दिन के अंदर ही महालक्ष्मी जी का आप पूजन घर में ऐसे ही इसी प्रकार से करें जैसे कि दीपावली के दिन आप करते हैं। लक्ष्मी जी की स्थापना करें पाठ पर, उनके भोग लगाएं करें, वो सारी पूजा विधि समाप्त करें और वह गोलियां जो है किसी लाल कपड़े के अंदर बांधकर अपने परमानेंट तिजोरी के अंदर स्थान दे दें, उसको रख दें।
धीरे धीरे आप देखोगे कि इस प्रकार की गोलियों का भी असर इतना ज़बरदस्त होगा कि आपके घर में आय नियमित बढ़ती चली जाएगी। अब मैं आपको एक और दूसरा उपाय बताता हूँ जो अलग है, धन से संबंधित नहीं है वह, लेकिन हर उपाय धन से संबंधित ही होता है आखिर में। अगर आपके पास में कोई छोटा घर है और घर में सामान ज़्यादा है या घर के सदस्य ज़्यादा हैं, सबकी प्राइवेसी के हिसाब से अलग-अलग जगह कम पड़ती है, इसके कारण आप कोई बड़ा मकान लेना चाहते हैं लेकिन आप ले नहीं पा रहे हैं, तो मैं आपको एक दो उपाय बता देता हूँ। वह काम घर की मुख्य महिला, महिला करे और जब तक यह काम पूरा नहीं हो जाता तब तक ब्लू और काले रंग के कपड़े का महिला त्याग रखे, यानी कि इन रंग के कपड़ों को वह न पहने जब तक पूजा विधान चलता हो। और दूसरी बात, घर की छत पर खुले आसमान के नीचे भी वह न सोए, साथ ही सुबह पहले पहर में ही स्नान ध्यान करना है। इन सब बातों को ध्यान में रखें। अगर आप इन तीन उपायों को यानी तीन बातों को ध्यान में रखें कि सबसे पहले तो घर की मुख्य महिला को यह काम करना है जो मैं बता रहा हूँ। दूसरा, जब वह पूजा पाठ विधान में हो तब तक उनको काले और ब्लू रंग के कपड़े नहीं पहनने हैं। तीसरा, रात को कई परिवार जो है वह छत पर खुले आसमान में सोते हैं, तो जब तक पूजा विधान चल रहा है तब तक वह खुले आसमान में रात को न सोए। चौथी बात, सवेरे पहले पैर में सूर्योदय से जो तीन घंटे का समय रहता है वह पहला पहर होता है। इस पहले पहर में ही वह महिला जो भी पूजा करे कर रही है वह स्नान ध्यान करें, पूजा पाठ करें और पहले तीन घंटे के अंदर ही यानी कि पहले पहर में ही यह काम कर ले। काम क्या करना है, घर के उत्तर दिशा में किसी कमरे में पाट पर एक लकड़ी का बाजोट लेवें, छोटा पाट लेवें, उसके ऊपर जो बालू मिट्टी आती है जिसके ऊपर हवन किया जाता है, हवन की वेदी बनाई जाती है, वह बालू मिट्टी लेवे। पाट के ऊपर उसको बिल्कुल रख कर उसके ऊपर पानी डाले, पानी डालकर उसको धीरे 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 ऐसे करके उसको एक चौकी जैसा तैयार कर लेवें। फिर उसके बाद में उसके ऊपर हल्दी से या फिर गुलाल आदि से या कुमकुम आदि से एक बड़ा, जैसे मान लो इतना बड़ा वो चौक, चौकी पर बनाया तो इस कोने से इस कोने तक, उस कोने से इस कोने तक सभी कोनों को टच करते हुए एक स्वस्तिक बना लेवें। यह स्वस्तिक कुमकुम का भी बना सकते हैं, हल्दी का भी बना सकते हैं और किसी गुलाल का भी बना सकते हैं। स्वस्तिक ऐसा बनना चाहिए बड़ा कि चारों कोनों को वह टच करता हुआ बने। उसके ऊपर जो स्वस्तिक बनाया है उसके ऊपर आप पीली सरसों के दाने की एक ढेरी बना देवें और उसके ऊपर ढेरी के ऊपर जो पूजा में काम ले, लेने वाला नारियल होता है जिसके अंदर पानी भी होता है, ऐसा पानी वाला पूजा में काम लेने वाला नारियल लेकर उसके ऊपर रखें और सबसे पहले रखने से पहले वहाँ पर कुलदेवी को आह्वान करें कि हे कुलदेवी माता, आपकी जो कुलदेवी माता उसका नाम ले लेवें, उनको वहाँ नारियल रखकर वहाँ आह्वान कर लेवें और उस नारियल के ऊपर कुमकुम का एक गोल तिलक या टीका या गोल घेरा बना के रखें। वो गोल घेरा छोटा सा टीकी जैसा नहीं होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए जो उसके ऊपर दिखाई दे व्यवस्थित रूप से। तो ऐसा कुमकुम का वो टीका लगाकर उस वेदी के ऊपर उस नारियल को स्थापित कर दें। उसके बाद में कुलदेवी माता को ध्यान में रखकर जलम समर कुलदेवी का नाम लेते हुए जलम समर्पयामि, अक्षतम समर्पयामि, कुमकुम समर्पयामि, ऐसे माता जी का जो कुलदेवी का आपके है उनका नाम लेते हुए हर वस्तु को धूप, दीप, कुमकुम, अगरबत्ती, लाल चुनरी, फूल, फूल हार, चमेली का सेंट, गुड़, सुपारी और जो घर में अगर कोई खीर का भोग लगाया लगाया जाए तो ज़्यादा अच्छा रहता है। यह सब कुलदेवी का नाम लेते हुए समर्पित कर, करते जाना है। और <clears throat> अगर आपके पास में आपके कुलदेवी का स्तोत्र हो कोई, तो वहाँ पूजा करने के बाद में बैठकर दो बार उस स्तोत्र को पूरा ध्यान से शुद्धि बोलने में वह उच्चारण में अशुद्ध न हो, इस प्रकार से शुद्ध होकर बोले और फिर उसको ऐसा पूजा करते रहें। यह पूजा किसी भी अमावस्या से शुरू कर कर पूरे डेढ़ महीने तक चलती है। अमावस्या से अगली पूनम आएगी, पूनम के बाद में फिर अमावस्या आएगी और अमावस्या के बाद में जो पूनम आएगी उस दिन तक यह पूजा नियमित करना है। रोज़ाना पूजा के सामान की ज़रूरत नहीं है। पहले दिन आपको पूजा का सामान लगेगा और आखिरी दिन जब उत्थापन किया जाएगा तभी वह इतना सामान वापस लगेगा। रोज़ाना दीपक करके, अगरबत्ती करके, कुलदेवी माता की आरती करके आप वो दो स्तोत्र सिर्फ पढ़ें वहाँ पर बैठकर, और इस प्रकार से डेढ़ महीने के बाद में वहाँ से वह नारियल उठाकर वह अपने तिजोरी में रख देवे या फिर कहीं भी अच्छी जगह पर उसको उत्तर और पूर्व के ईशान कोने में ऊपर की तरफ लाल कपड़े में लपेटकर आप टांग सकते हैं। और इसके अलावा रोज़ाना वहाँ जब रखते हैं, चाहे तिजोरी में रखो चाहे ऊपर ईशान कोण में आप लगाएं, रोज़ाना दिया बत्ती धूप बत्ती करें। आपका जो डेढ़ महीने का यह पूजन किया हुआ है, यह आपको बड़ा मकान या अच्छा मकान या आपकी जो ज़रूरत है या आपके जो सपने का मकान है वह आपको दिलाने में बहुत सहायता प्रदान करेगा। पूजन सामग्री को अगर आप करते हैं ना पहले दिन और आखिरी दिन, वह पूजन सामग्री एक दिन भी अपना घर में ना रखे, तुरंत उसको उठाकर विसर्जन जलते बहते पानी में आप जल में प्रवाहित कर देवें। इस बारे में अगर और कोई ज़्यादा जानकारी आपको लेना है तो मेरे फेसबुक के मैसेंजर में संपर्क कर सकते हैं। इसका जो लिंक है वह मैं नीचे कमेंट बॉक्स में दे रहा हूँ। अब देखते हैं बाकी की राशियाँ। उसमें सबसे पहले देखते हैं कर्क। कर्क राशि के लिए आज का दिन ठीक नहीं लग रहा है, आठवां चंद्रमा है, तो आज आप थोड़ा सावधान ही रहे क्योंकि आज चोट लग सकती है, किसी से बिना मतलब बहस आदि हो सकती है। अभी यात्रा और नए इन्वेस्टमेंट को दो दिन के लिए टाल दें। आपको अपने शत्रुओं पर भी आज नज़र रखने की ज़रूरत पड़ेगी। अब देखते हैं सिंह राशि। सिंह राशि के लिए आज का दिन अच्छा है, पक्ष के गोचर का बना है, खासकर आज मूड फ्रेश रहेगा, आपका ध्यान अपोजिट लिंगी की तरफ आकर्षित रहेगा। आज प्रेमी संग मुलाकात होगी और कहीं साथ घूमने फिरने भी जा सकते हैं। विवाहित भी आज अपने साथी के साथ प्रेम प्यार से रहेंगे और एक दूसरे के प्रति समर्पित रहेंगे। अब देखते हैं कन्या राशि। कन्या राशि के लिए आज का दिन कुछ कार्यों के लिए अच्छा रहेगा, लेकिन कुछ कुछ काम के लिए आपको मैं रुकने की सलाह भी दूंगा, जिसमें खास करके आज कोई नया काम हो या यात्रा करने का काम हो तो वह टाल दें। कोई व्यक्ति आपकी सामाजिक छवि को ख़राब करने का करने की कोशिश कर सकता है। समझदारी से काम करना ठीक रहेगा। आज आप अपने स्वास्थ्य को भी संभालें। अब देखते हैं तुला राशि। तुला राशि के लिए आज का दिन अच्छा है, आपके काम आगे से आगे बन बढ़ेंगे, बनते चले जाएंगे। अधिकारी वर्ग आपसे खुश रहेगा। नज़दीक या दूर की यात्रा का प्रोग्राम बन सकता है। परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। संतान पक्ष से सहयोग मिलेगा। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और नए काम में आपकी रुचि भी बढ़ेगी। अब देखते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लिए आज का दिन मिले जुले परिणाम देने वाला रहेगा। अभी वातावरण कुछ आपके खिलाफ है, ऐसा गोचर से प्रतीत हो रहा है, लेकिन आप सक्षम हैं सभी परिस्थितियों को संभालने के लिए। आप इस पर आप पर कोई बड़ा प्रभाव नहीं पड़ेगा ऐसे वातावरण का जो आपके खिलाफ बन रहा है। बस ऐसे लोगों से आप सावधान रहें जो आपके विरुद्ध हमेशा से कुछ न कुछ षड्यंत्र रचते रहते हैं। अब देखते हैं धनुराशि। धनुराशि के लिए आज का दिन निश्चित रूप से बड़े काम करने और अपना प्रभाव बढ़ाने वाला है। सोचे समझे और पूर्व निर्धारित काम आपके आगे बढ़ेंगे।
कोई नया काम भी आप शुरू करना चाहते हैं तो शुरू कर सकते हैं। परिवार का आपको साथ मिलेगा। किसी समारोह आदि में भी आपका जाने का मौका मिल सकता है। आज आपको यात्रा का लाभ मिलेगा। अब देखते हैं मकर राशि। मकर राशि के लिए आज का दिन अच्छा है। सब स्थितियाँ आपके कंट्रोल में रहेगी और आपका जो काम करने का तरीका है उससे आपको, आपके साझेदार या किसी रिश्तेदार को लाभ मिलेगा। परिवार की आवश्यकता पर ध्यान दें और नए काम को पूरा करने में आप समय दें आज तो आपका काम पूरा हो जाएगा। पैसे आज देखकर खर्च करें, यह आपके लिए अच्छा रहेगा। अब देखते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि के लिए दिन अच्छा है। आपकी ही राशि में चंद्रमा चल रहा है, इसलिए आज कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। पुराना कोई रुकावट का काम है उसको भी आप शुरू करें तो वह भी पूरा हो जाएगा। आप जिस काम में भी हाथ डालेंगे उसमें सफलता मिलेगी। कोई शुभ और मांगलिक काम में आप शामिल हो सकते हैं या आप खुद भी अपने परिवार में घर में संपन्न करवा सकते हैं। आज का दिन कुल मिलाकर आपके लिए बहुत अच्छा बीतने वाला है। अब देखते हैं आखिर में मीन राशि। मीन राशि के लिए आज का दिन खर्चीला बना, बन गया है क्योंकि आपके लिए बारहवें खर्च स्थान का चंद्रमा है और कुछ आज फालतू खर्चे आपके, आपको करने पड़ेंगे या अगर आपने ऐसा कोई खर्च किया है तो आपका बैंक बैलेंस भी या जेब का बैलेंस भी गड़बड़ा सकता है। किसी से आज बहस ना करें, अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें। कुल मिलाकर आज बारहवां चंद्रमा है, यह आपके लिए खर्चीला भी है और शांति बनाकर रखने वाला दिन भी है। यह था आज के दिन का पंचांग और बारह राशि का राशिफल। राशिफल के बीच में मैंने आज आपको कुछ खास और महत्वपूर्ण उपाय बताए हैं जो अति विशिष्ट हैं। यह प्रयोग किए हुए उपाय हैं। अगर आपको उससे जैसा मैंने जिसके संबंध में, जिस काम के संबंध में वो, वो बताया उपाय अगर आपको ज़रूरत हो तो निश्चित तौर से आप करके देखें, इससे इसका आपको लाभ मिलेगा। <clears throat> कल फिर मैं नए वीडियो में नए पंचांग और नए राशिफल के साथ यतिवाणी के अंदर एक नई बात पर आपके सामने चर्चा करूंगा, बातचीत करूंगा। तो आप मेरा यह वीडियो लाइक करें, शेयर करें और कल के वीडियो को भी आप ज़रूर देखें। तब तक के लिए जय जिनेंद्र।